प्यारे बच्चों, स्वागत है आज के इस लेक्चर में। आज एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम मैकेनिक्स में रोटेशन मोशन का लेने जा रहे हैं, moment of inertia of sphere, जो दो तरह के होते हैं, सॉलिड स्फीयर और होलो स्फीयर। हम दोनों ही, ए, स्फीयर्स का moment of inertia आज के इस लेक्चर में डिराइव करेंगे। आप बहुत ध्यान से पूरे लेक्चर को देखिएगा, सुनिएगा और अपने नोट्स खुद बनाइएगा। फिर भी अगर आपको नोट्स चाहिए तो मैं जल्दी ही इनके जो लिंक हैं वो डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन आप स्टार्ट कीजिए। पहले हम moment of inertia of solid sphere derive करेंगे और उसके बाद लेंगे moment of inertia of hollow sphere. तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले moment of inertia of solid sphere about its diameter. तरीका वही है प्यारे बच्चों, सबसे पहले वो ऑब्जेक्ट कंसीडर कर लीजिए जिसका आप moment of inertia निकालने जा रहे हैं, और फिर किस एक्सिस के प्रति, और उसके बाद देखिए वो किन चीजों से मिलकर के बनी है। उन ऑब्जेक्ट्स का moment of inertia तुम्हें आना चाहिए, और फिर हम उन तमाम ऑब्जेक्ट्स को moment of inertia को हम ऐड कर देंगे तो रिक्वायर्ड moment of inertia हमें मिल जाएगा। तो देखिए हम यहाँ क्या कंसीडर कर रहे हैं, पहला स्टेप ले रहे हैं, consider a solid sphere of mass m, जो मैं बोल रहा हूं वो भी लिखते जाइए, and radius r. This is the solid sphere. तो can you tell me what is the volume of the volume of solid sphere? क्या है? It is equal to four by three pi r cube. प्यारे बच्चों, इस पूरे का मास भी हमें पता है m है, वॉल्यूम भी पता है, तो यहां से हम निकाल सकते हैं mass per unit volume of the solid sphere. Mass per unit volume of solid sphere, और ये कितना होगा? M by four by three pi r cube. ये हो गया, ये थ्री जो है ऊपर चला जाएगा और इस तरीके से ये हो गया, जिसको हम बाद में यूज करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं, क्योंकि हमें moment of inertia about diameter निकालना है। अब हम ये देखते हैं कि ये किन ऑब्जेक्ट से बना है जो हमारे लिए नोन है। देखिए अगर हम यहां से एक पीस काटें, पूरा जिस तरह से आप ये समझ लीजिए ऑरेंज है और ऑरेंज का ऊपर का पूरा हिस्सा निकाल दें तो आपको एक दिखाई देगा, वो है स्फेरिकल सेल। फिर उसके बाद दूसरा, फिर तीसरा। हम ये कह सकते हैं कि this solid sphere is made up of a number of spherical shells. Consider one such spherical shell. ये देखिए, ऐसी इस तरह की स्फेरिकल सेल्स हैं, आप देख रहे हैं। ये देखिए, हमने क्या माना है कि the solid sphere is supposed to be made up of a large number of the spherical cell. Consider one such spherical cell of radius x and width dx. dx. Can you tell me what is the volume of this spherical cell? जो हमने कंसीडर किया। अब हमारा पूरा फोकस इसी सेल पे होना चाहिए, पहले इसी का हम moment of inertia निकालेंगे। तो उसके लिए हमें मास चाहिएगा, तो बताइए उसके लिए पहले हमें चाहिए area, area of spherical shell कितना होगा वो देख लीजिए। फोर पाई इस सेल का four pi x square into d x, surface area को विड्थ से मल्टीप्लाई कर दिया तो इसका वॉल्यूम आ गया। अब ये देखिए, mass per unit volume solid sphere का हमें पहले से पता है, and this spherical shell is also the part of the solid sphere. So mass per unit volume of this spherical shell will be same as that mass per unit volume of the solid sphere. इसका मतलब हम ये लिख सकते हैं, ये बताइए मास ऑफ स्फेरिकल सेल ये कितना होगा, ये आप आराम से बता सकते हैं। मास पर यूनिट वॉल्यूम यानी कि three M by four pi R cube, ये देख रहे हैं आप यहां पर, ये है मास पर यूनिट वॉल्यूम इस स्फेरिकल सेल का भी इसके बराबर, और इसका वॉल्यूम कितना है वो मैं यहां लिख रहा हूं four pi x square into d x. जो सिंप्लीफाई कर दीजिए, जो कटता है, जैसे फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया है, हम लिखेंगे three M upon R cube into x square into d x. ये क्या आ गया है, this is the mass of this spherical shell. प्यारे बच्चों, अब इसी स्फेरिकल सेल का moment of inertia भी आप निकाल सकते हैं। पिछले वीडियो में हमने इसका रिजल्ट देखा था two by three M R square. तो देखते हैं, यानी moment of inertia of this spherical shell about its diameter कितना निकाला था, ये देखिए, moment of inertia of spherical shell जो हम कंसीडर कर रहे हैं अबाउट इट्स डायमीटर, ये जो रिजल्ट हमारे पास आएगा वो देख लीजिए, ये हो जाएगा D I and it will be equal to कितना होगा, two by three into mass. Mass कितना है, ये मास ही है आपके पास स्फेरिकल सेल का, तो मैं इसको एक साथ लिख देता हूं three M by R cube x square into d x, ये तो मास हो गया, और इंटू आप एक और बार देखिए into x square, two by three mass into radius का स्क्वायर, रेडियस कितना है इसका एक्स, तो ये हो गया है। यानी कि अब हमारे पास ये जो रिजल्ट आया है वो देख लीजिए क्या है, डी आई। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई हम कर देंगे, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया है और हम लिखेंगे two M by R cube x की power four into d x, four हो गई है, डी एक्स आएगी, यानी कि ये इस स्फेरिकल सेल का moment of inertia आ गया है अबाउट इट्स डायमीटर। अब हम चाहते हैं कि पूरा जो स्फीयर है Solid Sphere उसका moment of inertia आ जाए, तो उसके लिए हम उन तमाम जो यहाँ से स्फेरिकल सेल्स हैं जिनका रेडियस जीरो से लेकर के आर तक है, देखो सबसे छोटी स्फेरिकल सेल एक जीरो रेडियस, फिर उससे थोड़ी बड़ी, और इस तरह से बनती है। और सबसे बड़ी जो स्फेरिकल सेल बनेगी वो आर रेडियस की बनेगी, यानी कि सेंटर वाली स्फेरिकल सेल के लिए एक्स की वैल्यू जीरो है और बाहर वाली आउटर के लिए इसकी कैपिटल आर है। तो हम यही लिखेंगे कि to find out the moment of inertia of this solid sphere, we integrate this equation from x is equal to 0 to x is equal to r. We write here I is equal to 2m by r cube और इंटीग्रेट कर रहे हैं x की वैल्यू 0 टू x की वैल्यू r, x की पावर 4 इंटू डी एक्स। और प्यारे बच्चों इस तरह से आप इसे इंटीग्रेट कर सकते हैं। ये देखिए क्यूब, जब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे तो x की power 5 divided by 5, limits वही हैं 0 टू are. इसको थोड़ा सा ओपन कर लीजिए, two m by r square cube है नीचे और 5 भी हम बाहर ले लेते हैं, अंदर रह जाएगा आर की एक्स की जहाँ पर पहले हम अपर लिमिट रखेंगे, यानी कि आर की पावर 5 माइनस are की वैल्यू 0। ये देखिए यहाँ पर एक्स की वैल्यू 0 हो जाएगी और आप देख सकते हैं इसको कितना हो जाएगा, ये टू बाई फाइव एम, ये पा-, फाइव पावर है, थ्री है तो ये स्क्वायर रह जाएगा। और ये है moment of inertia of this solid sphere about its diameter. तो प्यारे बच्चों इस तरीके से आप इसे कर सकते हैं। लेकिन जरा सोचिए कि अगर ये होलो स्फीयर होता तो हम क्या करते, मतलब ये पूरा जीरो से नहीं होता बल्कि यहां से होता, यानी कि कुछ हिस्सा इसका अंदर का बिल्कुल खाली है, होलो है, तो फिर हम कैसे करते हैं। चलिए निकालते हैं moment of inertia of the hollow sphere. Moment of inertia of hollow sphere, about its diameter. Axis हमें पता होना चाहिए। शुरुआत में बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे, कंसीडर ए होलोस्फीयर। ये जो मैं बोल रहा हूं ये भी लिखना है अपने नोट्स, बिल्कुल वीडियो को धीरे-धीरे करके जहां भी है अच्छे बना लीजिए और फिर पूरा लिखिए अगर आप मैक्सिमम स्कोरिंग करना चाहते हैं तो। क्यों? क्योंकि दूसरों से हटके अलग और अच्छा लिखेंगे तो तुम्हें मार्क्स भी ज़्यादा मिलेंगे। मार्क्स सिर्फ तब नहीं मिलते हैं कि भाई सही है चलो मिल जाते हैं, 20% मार्क्स ऐसे भी होते हैं जो कंपेरेटिवली होते हैं। अगर आपने दूसरों से अच्छा लिखा है तो आपको फुल मार्क्स उनसे ज़्यादा मिलेंगे, और अगर आपने सही लिखा लेकिन दूसरों से क्वालिटी वाइज कम हो गया तो फिर आपके मार्क्स कट जाएंगे, यानी कि आपके नंबर पर दूसरे भी असर डालते हैं। तो चलिए देखते हैं moment of inertia. हमें होलोस्फीयर अबाउट डायमीटर निकालेंगे। कंस ये इतना है, ये पूरा ये हिस्सा इसका खाली है। हम क्या कहेंगे, consider a hollow sphere of mass m and let small r and capital R are the inner and outer radius of this hollow sphere respectively, ये लिख देंगे। अच्छा, अब मुझे बताइए वॉल्यूम ऑफ this होलोस्फीयर कितना है, यानी वॉल्यूम ऑफ होलोस्फीयर आप मुझे ये बताइए ये कितना होगा, four by three pi R cube. ये होता अगर ये पूरा भरा हुआ होता पूरे का, लेकिन इसमें इस हिस्से का हमें निकाल देना है, इसलिए हम माइनस आर क्यूब इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया। This is the volume of this hollow sphere. और इसका मास कितना है, एम। तो फिर यहां से हम मास पर यूनिट एयर वॉल्यूम निकाल सकते हैं, यानी mass per unit volume of hollow sphere ये निकाल दीजिए। जो मास है ना m divided by four by three pi R cube minus R cube, ऐसे आप, आप इसको इस तरह से लिखेंगे three m divided by four pi R cube minus R cube, ये हो गया। ये है मास पर यूनिट वॉल्यूम इस होलोस्फीयर का। अब नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं, हम देखते हैं कि ये किन ऑब्जेक्ट से मिलकर के बनी है। अगर देखिए हम इसके इस इतने हिस्से को बाहर से निकालना चाहें तो हमें स्फेरिकल सेल्स मिलेंगे। हम ये कह सकते हैं कि ये जो होलोस्फीयर है ये स्फेरिकल सेल से मिलकर के बना है। इस तरह की स्फेरिकल सेल्स हैं। आप देखिए ये देखिए इसकी थिकनेस जो है वो dx है और इसकी जो रेडियस है वो देखिए ये x है और थिकनेस dx है। हम ये कहना चाह रहे हैं this hollow sphere is supposed to be made up of a large number of spherical cells. Consider one such spherical cell of radius x and width dx as shown. So can you tell me what is the volume of this spherical cell? Volume of, अब हमारा पूरा फोकस जैसे मैंने पहले भी बताया था इसी स्फेरिकल सेल पर रहना है, ऑफ स्फेरिकल सेल। तो देखिए कितना होगा ये मास पर यूनिट वॉल्यूम को, पहले वॉल्यूम कितना आ जाएगा ये फोर पाई एक्स स्क्वायर, जो एरिया हो गया और डी एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया। अब हमें क्योंकि पहले इस स्फेरिकल सेल का moment of inertia निकालना है, तो हम कैसे निकाल सकते हैं, इसका मास पता होना चाहिए, वो हम निकाल सकते हैं क्योंकि हमें पता है mass per unit volume of spheric sphere, और क्योंकि जो स्फेरिकल सेल है ये भी इसी का हिस्सा है तो इसका भी मास पर यूनिट वॉल्यूम इतना ही होगा। और अगर हम इसके वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दें, भाई यूनिट वॉल्यूम का मास स्फेरिकल सेल का इतना है, स्फेरिकल सेल के ही बराबर, तो फिर इसके वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या हो जाएगा, mass of this spherical cell आ जाएगा। यानी कि mass of this spherical cell कितना होगा, मास ऑफ स्फेरिकल सेल ये कितना होगा, ये देखिए मास पर यूनिट वॉल्यूम हमें दिया हुआ है three M divided by four pi into R square minus R, sorry R cube minus R cube, और मास इसका कितना है, ये देखिए ये मास पर यूनिट वॉल्यूम है और वॉल्यूम कितना है स्फेरिकल सेल का, उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं four pi x square into d x. इस तरह से जो कटता है उसको काट दीजिए, हमने काट दिया है, जो बच गया है उसको लिख दीजिए three M upon R cube minus R cube into x square into d x. ये आ गया। This is the mass of this spherical cell. अब देखिए हम इसका moment of inertia about diameter कितना होगा, moment of inertia of this spherical cell about its diameter, moment of inertia of spherical cell जो हमने कंसीडर की है, spherical cell about its diameter, प्यारे बच्चों आप जानते हैं क्या होता है वो, वो D I and it is equal to वो होता है two by three mass multiply by radius रेडियस का स्क्वायर, यही तो होता है। ये सारी की सारी चीजें हमें पता है। टू बाई थ्री, चलिए एच एस लिख दिया हमने टू बाई थ्री। मास कितना है, mass of the spherical shell ये आपके सामने है, ये लिख देते हैं इंटू थ्री एम, ये लिख रहा हूं मैं क्योंकि this is the mass of the spherical shell, तो लिख दीजिए three M upon R cube minus R cube x square into d x, ये तो मास है और इस स्फेरिकल सेल का रेडियस का स्क्वायर है, तो रेडियस कितना इसका एक्स है, तो हमने लिख दिया एक्स स्क्वायर। प्यारे बच्चों इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए, जैसे ये हमने इसको कैंसिल कर दिया है और जो बचता है वो अब, और नीचे क्या लिखा हुआ है, जो बच रहा है as such R cube minus R cube, ये देखिए एक्स की पावर कितनी हो गई है फोर और इंटू डी एक्स। प्यारे बच्चों this is the moment of inertia of this spherical shell which we have supposed here. लेकिन हमें क्या करना है, we have to find the moment of inertia of this spherical sphere जो कि होलो है। अब देखिए ये x की वैल्यू यहां से शुरुआत होगी क्योंकि इसके अंदर तो कुछ है, ये तो होलो है। तो ये अब हम क्या करेंगे, अगर हमें इस पूरे सॉलिड स्फीयर का, सॉरी, अगर हमें प्यारे बच्चों अब हम क्या करेंगे, to find out the moment of inertia of this hollow sphere we integrate this equation from x is equal to small r to x is equal to capital R. Integrate above equation from x is equal to small r to x is equal to capital R. We write, लिख दीजिए बेटे। चलिए हम इंटीग्रेट कर देते हैं तो हमारे पास i आ जाएगा and it is equal to, जो कॉन्स्टेंट्स हैं उनको हम बाहर ले रहे हैं, r cube minus r cube, ये देखिए इंटीग्रेट कर रहे हैं small r to capital R, x की power four into d by r cube minus r cube, ये देखिए, और लिमिट्स में एक जोड़ दीजिए तो फाइव, इंटीग्रेट करेंगे तो कैसे करेंगे, फाइव बाई फाइव, लिमिट्स वैसे ही small r to capital R. थोड़ा और सिंप्लीफाई कर दीजिए इसको, two m by r cube minus r cube, और फाइव भी हम बाहर ले लेते हैं, और ये देखिए यहां लिखेंगे पहले x के स्थान पर अपर लिमिट तो r की पावर फाइव हो जाएगा, फिर माइनस साइन के साथ लोअर लिमिट ये आ जाएगी। इसको थोड़ा सा आप सिंप्लीफाई करके लिख दीजिएगा, ये देखिए तो क्या आ जाएगा, moment of inertia of solid sphere two by five into m, और यहां देखिए आ रहा है r की पावर फाइव माइनस are की पावर फाइव डिवाइड बाई are की पावर थ्री माइनस are की power three. This equation Gives the moment of inertia of the hollow sphere about its diameter. प्यारे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, आपके एग्जाम्स में लगभग हर दूसरी साल ये किस इस तरह ये क्वेश्चन पूछा जाता है और बहुत स्लो करके आप अच्छी तरीके से इसे पढ़ें। देखिए, अगर ये सॉलिड होता तो ये सॉलिड होता तो ये हिस्सा भी भरा हुआ होता, तो ये स्मॉल are कितना हो जाता है, ये तो आप इतना है, घट करके कितना रह जाता है जीरो। यानी कि अगर यही चीज फॉर सॉलिड स्फीयर, अगर हम सॉलिड स्फीयर की बात करते हैं तो स्मॉल are कितना हो गया, जीरो। जब हम इसको जीरो करेंगे, फाइव एम, ये जीरो हो गया, ये जीरो are के पावर थ्री और ये ऊपर टू, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर। यही तो हमने रिजल्ट निकाला था अभी जब moment of inertia of solid sphere की बात कर रहे थे। तो प्यारे बच्चों, देखिए आपने कितना सिस्टमेटिक तरीके से, चार ही स्टेप है, बहुत मुश्किल चीज़ नहीं है, बाकी चीज़ें तो अपने आप आती हैं, step by step mathematical steps होते हैं, वो अपने आप आ जाते हैं। मैंने चार ही स्टेप बताए थे, पहले वो, वो ऑब्जेक्ट कंसिडर कीजिए, फिर वो एक्सिस, और फिर देखिए वो किन से बना है, उसका moment of inertia निकाल दीजिए और फिर उसको इंटीग्रेट कर दीजिए, वो अपने आप आपके सामने आ जाएगा। और इस तरह से अगर बहुत ही सिंपल वे से, अच्छे तरीके से आप स्टडी करेंगे, इंटरेस्ट लेके पढ़ाई करेंगे, और तो आपके मार्क्स धीरे-धीरे अप होते हुए आप हंड्रेड परसेंट मार्क्स की तरफ पहुंच जाएंगे। हम भी धीरे-धीरे वन बाय वन आर्टिकल आपका कर रहे हैं, आपका पूरा सिलेबस यानी हंड्रेड परसेंट सिलेबस की तरफ हम लोग पहुंच जाएंगे। ना सिर्फ आपके एग्जाम्स के लिए जो यूनिवर्सिटी में पूछे जाते हैं, बल्कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी ये आर्टिकल्स आपके लिए बड़े महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। पूरी की पूरी Physics, सभी तरह के वीडियोज़ आपको आपकी अपनी लैंग्वेज में, आपके अपने तरीके से समझ में हम यहाँ पर अपलोड करने वाले हैं। तो आप अपने कमेंट्स हमें लगातार भेजते रहिए, हम इसको कंटिन्यूसली इम्प्रूव करेंगे। मेरा लक्ष्य यही है, यही एक सेवा है आप सबके लिए नेशनल अवार्ड मिलने के बाद कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक अपनी Physics जो है वो पहुंचा सकूं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स में इसको ज़रूर शेयर करें, यही ए, मेरे लिए आपकी तरफ से मोटिवेशन का काम करेंगी। जिस तरह से मैं आपको बीच-बीच में सब तमाम बातें बताऊंगा, जब आप एग्जाम्स की तैयारी करेंगे तब भी हम बताएंगे कि हम हाईएस्ट लक्ष्य को कैसे छुएं, कैसे हम अपनी मंजिल यानी कि जो हमारी बेस्ट स्कोरिंग है और लाइफ में तमाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को कैसे क्वालिफाई करें, वो तमाम बातें वो मैं वो भी बताऊंगा। तो पहले हम कॉन्सेप्ट ले रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर जिस भी स्टूडेंट ने पूरा ये वीडियो देखा है, लेक्चर देखा है, बहुत कुछ उसके समझ में आया होगा। मैं उसका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा और इन्हीं बेस्ट विशेष के साथ कि आप अपने एग्ज़ाम्स में अच्छी स्कोरिंग करें। मिलते हैं नेक्स्ट एक और आपके, ए, लेक्चर के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।